उदाहरण, निम्नलिखित आंकड़ों के लिए माध्य से माध्य विचलन ज्ञात कीजिए। हल, बेहतर ढंग से समझने के लिए प्रथम दो पंक्तियों में हम दिए गए आंकड़ों को लिखते हैं। बारंबारताओं का योगफल 36 प्राप्त हुआ। तृतीय स्तंभ में दिए गए xi तथा fi का गुणन ज्ञात करते हैं तथा उनका योगफल चार सौ छियासी है। इसके पश्चात हम बताए गए सूत्र द्वारा माध्य निकालते हैं। I बराबर एक से छह, xi तथा fi के बीच गुणन और उनके योग में n से भाग, अतः तेरह दशमलव पाँच प्राप्त हुआ। चौथे स्तंभ में हम xi तथा माध्य x बार के बीच के अंतर का निरपेक्ष मान ज्ञात करते हैं। पाँचवें स्तंभ में हम निरपेक्ष मानों तथा बारंबारताओं के बीच का गुणन ज्ञात करते हैं तथा उनका योगफल 180 है और अंततः निम्न के द्वारा माध्य ज्ञात करते हैं। I बराबर एक से छह, बारंबारता और निरपेक्ष मान के गुणन के योग में n से भाग देने पर पाँच प्राप्त होता है।